हेलो एवरिवन मैं हूश्रेया और आईए जानते हैं आज की खास खबरें सल्मान खान की भी पिटाई हुई है जी हाँ भले ही इस बात पर बिलीव करना मुश्किल हो लेकिन कुछ ऐसा ही हुआ है और खुछ सल्मान खान ने ये किस्सा कबर शर्मा के शो पर बताया जहाँ पर अपने भाई सोहेल खान की वजह से उन्हें पिटना पड़ा था सोहेल खान ने बताया कि बैंट स्टैंड पर कुछ लोग उनका नाम लेकर गाली दे रहे थे ऐसे में जब सोहेल खान ने उनसे पंगा लिया तो ग्रूप में लोगों ने उनकी पिटाई कर दी तब सल्मान खान उन्हें बचाने आए और सल्मान खान की भी पिटाई हो गई वेलस खबर पर आप क्या कहेंगे नीचे कमेंस में जरूर बदाईए शलबाशिंदे ने हाल में ही इस बात की सफाई दी है जहां उन्होंने बिग बॉस 12 के विनर दपिका ककर को मक्खी कहा था शलबाशिंदे ने जूम को दिये एक टेलिफॉनिक इंटरव्यू में बताया है कि उन्होंने दपिका को मक्खी इसलिए कहा है क्योंकि सभी जानते हैं कि उनका अंदाज मजा किया है रहे बात देपिका की तो उन्होंने खुद शो में कहा है कि उन्होंने मक्खी का कारेक्टर प्ले किया है इस सीजन में वो श्री सन के पास भुन हुनाती रही है वेल शिलपाशिंदे के इस बयान पर आप क्या कहेंगे कमेंस में जरूर बताईए बिग बॉस 12 के विजेता का एलान होने से ठीक पहले मेकर से एक ऐसी गलती हो गई है जो शायद आपको शौक कर देगी जी हाँ अब अगर आप सोच रहे हैं कि कहीं बिग बॉस के विनर को बनाने में कोई गलती तो नहीं हुई है न तो बता दे ऐसा कुछ नहीं है दरसल सल्मान खान ने दीपक, श्रेसंत और दपेका को पैसे लेकर शो छोड़ने का ओफर दिया था लेकिन यहाँ पर सल्मान खान ने कहा था कि इस बार शो छोड़ने वाले कंटेसंस को जो पैसे दिये जा रहे हैं वो बिग बॉस की हिस्ट्री में अब तक सबसे जादा है अब सल्मान खान की ये बात सुनकर दीपक ने 20 लाख रुपे लिये और शो छोड़ दिया लेकिन बिग बॉस 8 के कंटेस्टिन प्रीतम सिंग ने इस बात का खुलासा किया है कि जब वो ग्रैन फिनाले में थे तो उन्होंने 25 लाख रुपे लेकर शो छोड़ा था ऐसे में ये बात सहीं नहीं है कि दीपक को बिग बॉस की हिस्ट्री में सबसे ज़ादा पैसे मिले है ये रिष्ठा क्या कहलाता है खत्रों के खिलाडी और बिग बॉस 11 के बाद हिना खान कसौटी में कोवानिका के कैरेक्टर में नजर आई है लेकिन सिर्फ यही नहीं बलकि जल्दी हिना खान एक नए किरदार में नजर आने वाली है हिना खान बॉलिवूर्ट फिल्म लाइन्स के बाद अब एक और शॉर्ट फिल्म में नजर आने वाली है इसके साथ इस फिल्म में विवान भथेना आक्टिंग करते हुए नजर आएंगे इस फिल्म के शूटिंग आज से शुरू हो जाएगी लेकिन अब अगर आप सोच रहे हैं कि कई हिना खान को सौर्टी छोड़ तो नहीं रही तो बता दे ऐसा कुछ नहीं हो रहा हिना खान की ये शॉर्ट फिल्म सिर्फ दो दिनों की है तो परिशान मत हो ये हिना खान कहीं नहीं जा रही क्या आप हिना खान को नए अंदाज में देखने के लिए एकसाइटेड है नीचे कमेंस में बताना मत भूलिए रियालिटी शो बिग बॉस 12 का ग्रैंड फिनाले खत्म हो गया है दिपिका ककर इस शो की विनर बन गई है शो में उनकी और श्री संथ की खूब बनी थी दोनों घर में भाई बहन के रिश्ते के साथ रहे आपको बता दे दिपिका ककर के जीतने के बाद श्री संथ की पत्नी भूवनेश्वरी बहुत खुश नहीं थी लेकिन हाल में दिपिका ककर और श्री संथ के साथ दोनों परिवार एक साथ नजर आए श्री संथ ने अपने सोशल मीरिया पर ये फोटो शेर किया है क्या आप देपिका उश्री संद को दोबारा एक साथ देखना चाहते हैं कमेंज के जरीए हमें जरूर बताईए तो ये थी आज की खास खबरें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजे, इस पर कमेंट कीजे और ऐसी अबडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूले हिंदे रश